ये बहराई जिले की मेन मार्किट है पीपल चौरहा और आज हम यहां के जो अस्थानिये लोग हैं दुकंदार हैं इसमें हिंदू भी हैं मुस्लिम भी हैं सबसे बात करेंगे बुल्डोजर को लेकर जो बाबा का बुल्डोजर है उसको ये किस नजरिये से देखते हैं हम एक एक करके सबसे बात करेंगे इसमें बहुत सारे हिंदू भाई भी हैं मुस्लिम भी हैं उनका क्या नजरिया है इस बुल्डोजर को किस तरीके से वो देखते हैं क्योंकि बाबा का बुल्डोजर जब अब रादी कापते भी हैं लेकिन कई बार ऐसा भी होता है उसमें बड़ा गरीबों का नुकसान भी हो जाता है वरीबों का तरिशान होते हैं वो तो यह बड़ा गलत होता है तो आप मुस्लिम समुदाई से हैं आपका कहना है बुल्डोजर जो चलता है वो अच्छा है लेकिन जो उसमें गरीब पिस जाते हैं यहूं के साथ जो घुन पिस जाता है यह गलत है कुछ लोग और यहां पर मौजूद हैं उनसे भी बात करेंगे और जानेंगे उनकी क्या राय है क्या नाम है आपका लोग भी पिष जाते हैं किस नजरिया से आप इसको लेते हैं आम तोर से देखा जाता है जो मकान बन जाते हैं गर कैसे जलेगा इस लिए सड़क पर जो रोड बना लेते हैं यह भी तो परसाशन की होते हैं कि उसको वो देखे उसको पास न गरे या वो गलत हो तो उसके ऊपर एकसन ले क्योगी एकसन जो होता है कि पचास साल साथ साल कई बार तो आईसी नौबत आती है कि साव साल से बने रहते हैं पर बनाना है आप 20 लग भर नहीं बना सकते और बनाएंगे तो आपको गिराएंगा जाएगा जो जो खाने वाला होता है वो चाहेगा कि हमको पेड़ भर मिल जाए अगर उसकी जमीन एक विस्वा तो सोचेगा हम थोड़ा आगे बढ़ जाए वहां पर हमको और गारी पारकि लाकी नहीं मानते है प्रसाशन को चाहिए कि गरीबंको विख्या लखे और अगर कोई कहीं गलत बना रहा तो तो समझाए कि पाइस लोग उसमें नहीं सामिल थे उनको नोटीज मिली इसको आप नजरिये से लिए मेरा मादना है करे में 120 के छोड़ा जो जाना है पहले से उपाहिछ वहाइन GP wm उंड़ेंगे वुद्वोजर लेकं सिद्धानतों पर उन्यूम पर चले पीजे जी हैं इन्होंने बताया बुल्डोजर नीती अच्छी है लेकिन सिध्धानतों पर चलना जी है यहां पर एक साथी और हैं वरिष्ट हैं उनसे भी बात करेंगे क्या नाम होगा सरापका ताहिर नाम है मारास काहिर जी बाबा का बुल्डोजर तो किसी से छिपा नहीं है यूपी में कहीं न कहीं कोई जिला साही धी है ऐसा बचा हो जहां बुल्डोजर गरजा नहों आप इसको किस मज़रीय से लेते हैं लेकिन यहां कहीं नहीं अन्याय भी हो जाता है तो अब जैसे कुछ गरीब हैतब के भी होते हैं कोई वानली यह क्रिमनल है तो बिलकुल लेकिन उसके चक्कर में बहुत से निर्दोस लोग जो निर्दाने विचारे कमरोज बेली कमाख आ रहे हैं वो भी उसके जद में आ जाते हैं अब रही गई बात लीगल अनलीगल की तो सही पोचिए तो आप पूरा भारत भूम लीजिए हर चीज अनलीगल है जहां आप खड करें तो बॉल्डोजर नियाय कहीं शीमें नहीं नहीं है कि हमारी सुप्रीम कोर्ट ने वीels सीवास करें नहीं है होता है कि इनके द्वारा ना हुआ होता है. आप सोचिए को इस ततरह की नोटिस नहीं जाना झालिए, तो हुआ. उसके परक्रिया में वहा हुता है. उसके काहिए जी में िमान फसे हैं अगर इनका घर गिर रहा है वीच में महीव सिंग का आ रहा है तो वह गिर जाना चाहिए तो इस तरीके से इनसाफ करेते हैं तो योगी को इनसाफ पसंद होना चाहिए और अगर कोई किर्मिनल है तो उसका घर गिरना चाहिए लेकिन अगर किसी नहीं किया है तो उसके साथ य नहीं होना जो अपने सब्दों में इन्होंने बुल्डोजर का जिक्र किया है किस तरह कारवाई होनी चीए किस तरह नहीं होनी चीए एक साथी और भी हैं बुल्डोजर के लिएकर उनकी क्या राहें उनसे भी बात करेंगे क्या नाम है तरह की बात आती है तो क्रीमिनल का नहीं साथ में और घर गिरते हैं जो निर्दोस है अगर गलत धंग से बना है मकार उनका सरकारी जमीन के उपर है तब तो उसको भी अटा ना की है लेकिन उसमें नियाय होना चीए हर दिश्ट से कि गलत किसी के साथ देए अचा यह बताईए अपराधी जो होते हैं जब उनकी साख फुलती है जब पता लगता है वो अपराधी अब जब बुल्डोजर चलने जा रहा है उसमें हिंदूों के मकान भी है मुस्लिमों के हैं इसको किस तरह से लेते और अगर बात की जाए अपराधी का तो सिर्फ वो एक मकान है खाली उसी का होना चाहिए बाकि किसी का नहीं होना चाहिए लेकिन उसकी आण में सबका हो र इसका उसको जड़ने देने का रास्ते तो कहीं है कानूम में अब मानने की बात है क्यों इसमें तो यह बहराई जिले के लोग है अलग-अलग लोग है अलग-अलग बुल्डोजर को लेकर बाते कर रहे हैं एक साथ यहां पर और मौजूद हैं उनसे भी हम बात करेंगे बुल्डोजर को लेकर अपनी राय दी अब यह देखने वाली बात होगी बुल्डोजर को लेकर जो लड़नीती है कप तक चलती है और इसमें क्या फेरबदर होती है पहराइश की फिपल चोराहे से बिन्नु बाल मेकी के लिए लोकानेट की इनकली रिपोर्ट